कि डबल लायन के रोजेट को कैसे टेस्ट करते हैं यह डबल लायन का रोजेट है कि इसमें एक साथ में हम लोग लाइन काड को भी टेस्ट कर लेगे और जब लाइन काड यह और डावल लायन का रोजेट है यहां बेखिए मैंने दो रोजेट को लूप कर दिया था कि अलग है उसको दोनों को मैंने लूप कर दिया और मल्टीमीटर ले लिया इसको कंटिनुटी में लगा जब कर लेते हैं कि कितना दिखा रहा है सच है Knowledge का कि माइटी मित्ह нравится कि यहां जा जीर्व कोएंट सिख फोम है और जो हमारा रोजेट है प्लस के लाइन कार्ड है इसका रेसिस्टेंस जादा नहीं होना ज़िए वहुथ-वह हो गाइय है यह कॉम भी महिना रहते हैं देखते हैं इसका चेक करके यह रिदिंग बढ़े दिखां। भारी कर रहा है 110 ohm, 101 ohm, 110 ohm, 107 ohm, 114 ohm, मतलब इसमें 189 ohm भारी कर रहा है, बहुँ ज्यादा भारी कर रहा है, 180 ohm यह सही नहीं है, 100 ohm भी है, तो यह सही नहीं है, दुसरे बार कर चेक करते हैं, इधर के रेट पर लगाएंगे, इधर के ग्रीन पर, इसका 57 ohm, फड़ा सही है, लेकिन फिर भी यह भी सही नहीं है, अच्छा, अब यह हो सकता है, कैसा नहीं, लाइन कार्ट तो नहीं खराब है, मैं लाइन कार यह सिंगल लाइन का मैं रोजेट ले लिया, दो रोजेट ले लिया, यह रोजेट चुकि डवल लाइन का है, यह पूर भाय रहा है, तो मैं RJ11 जो आप सिंगल लाइन का लगाया हूं, तो यह बीच वाले में होगे, रेड और ग्रीन, तो इधर का मैं ग्रीन पर लगाता लेकिन 100 ohm, 200 ohm आ रहा है वो सही नहीं, और यहां पर रेड लगाते हैं, इतर ग्रीन पर लगाते हैं, यह भी 3 ohm है, मतलब यह लाइन काड ओके हो गया, पलास यह लाइन काड काड ले जाके लगाना है, यह लगा है, उसकी खेलियर तो नहीं जादा आती है, कई वार होता ह रेशिश्टन भाइरी करता है खीच के देखने पर बढ़ तो नहीं रहा है अब यहाँ पर मैं फिर से एक बाद देखाता हूं कई जगाए से फ्रेलियर आते हैं जो कि लाइनकार्ड का इसूर आता है लाइनकार्ड खीचने पर भाइरी करता है यहां पी मैं एक रेड़ पर गरीन पर लगा दिया और इसको खीच के देखता हूं कोई भाइरियस्टन नहीं है फिलाने पर भी कुछ नहीं हो रहा है मतलब क कि यह रिडिल थिरी ओम है मीटर को पहले चेक करते हैं मीटर की कंट्री हूंटी ओक्या है लगवाग आधा ओम के करीव है थाइंक्यू